हेलो फ्रेंट्स वेल्कम डिटो पॉपकॉन टीवी में आरीजीत और मेरे सद्य अंकीता है और आज जो वीडियो हम लोग देखने बाले वह मौराना तरिक जमील साहब की फार्स्ट एवर विजिटेट इंडिया मौरा एक मतलब वीडियो बहुत अच्छे लगता है और यह वीडियो देखने के लिए मैं बहुत ज़ए एक्साइटेट हूँ चलिए देख लेते हैं एक्टीटू की बात है मैं इंडिया के हूँ अकेला फ्रेंड में साथ जालंगर से रश चढ़ा लोग खड़े हूँ गए था तो एक नौजवान सा था वो जवान था नौजवान था नौजवान था नहीं तो वो खड़ा हूँ तो मैं एक सिक को दावत दे रहा था तो मेर हूँ शոन था तो मुश लांगरी से के दो धते फ्रोंगर य य था पकास्तान तो फिर कैन लिगा फ्रोंगर इन पकास्तान मैं को मुलताण from where in Hultani मैं खेँ why are you asking क्यों बूशी बूशी I am from Hultani a small town Tulamba उर्दों जब Tulamba कहा तो मैं हस पड़ा तो फिर उर्दूं बोला हसे क्यों हो मैं जा I am from Tulamba आप अपनी बोली बोली है। किरें लगा इत्यता साथी कोई जान दाई कोई निए आप अपनी बोली है। भानी कोई बोली है। उसने, पीछे उसकी बेन मजमें में फंसी खडी थी। एजर्ट अमर असीद है उसने उसको जाके बताया कि तुलंबे का एक रड़का गठो रहे तो आई शेर नहीं किता थो इसी हैवी वेट उसने इधर फैंट आए तो इधर फैंट आए जब मेरे सामने वाली सीट पर तीन आदमें बठे थे तो तीन ही की वो थी तो उसने ना आ वा कि उनके बीक में जो गुसी एक नीचे के रिग आगञे होगे मुझे कि बतरा अ तु तुलंबेदां ने जी में अ मसी जी मैं तुलंबेदां ए मैं ठरफ़वा हुआ जितने तुलंबे के उस मौढ़ां का नाम था राम सरूप चुगै राम सरूप चुप मुझे आज तक याद रहा है नहीं अच तक याद रहा है राम सरूप 86L सेटलाइट टाउन देश मुझे अपना अड्रेस लिया था बुदे नहीं जिन्दा मर गया है लेकर तुलंबे के हिंदू सोनी पत शिफ्ट हो गया है तो वो बीबी जलंदर से जो शुरू हुई है मुझे से बातें करना तुलंबे की तो सौनी पत तक वो चुप नहीं लिए अंबाले गाड़ी रुकी तो मैंने वो बाहर शाबड़ी वाला सेब बेच रहा था मैंने सेब लिए हेड़ी तो मैंने काट कहानी का मासी खासो है कि पुतरह से मुसलिया को लुक खान देने बद तु तुलंबे दा है तेरे दिरू जरूर खास तो बड़ी मालदार फैमिली थी उन्होंगे जो हुएली बताई वो तुलंबे की एक अंटीक हुएलियों में थी तो किया लगी मेरे बापू हवेली पूरी की ती ते उन्हों मुल्क बढ़ गया ते सानु आई छोटा जाहाई युस लिराम सरू जम्मे आहाई यहाई छे मैने दाई इनू लाएते से निकले आई ते हर शाय चाड़ते हागे ते तलंबे में हिंदू की दो बड़ी फैमिलिय थी हैं एक परू थी और एक चुक इन्होंने पूरे अलाके के जमीदारों को अपनों गुलाम बनाया हुए था सूद पे कर्जे दे दे करना उनकी जमीने सारी उन्हों में वो कब्जे में की हुई थी और वो उनके गुलाम थे तो अब उस हवेली में बीस पच्चीस और वो अकेले उसके मालक तर उसको कहन लेगी है मेरे बाप को ऐथे आके मरन अता हैं जुत्ती ना पाई कि जुत्ती पाउनी है तो तुलंबे दी पाउनी नी तो पाउनी नहीं एक तुलंबे का हुका एक खुसा यह मश्यूर था तो इसलिए वो उसी जुते के चेकर में तो नंगे पौन ही मर गया बाप हमारा हमारा तो वीडियो तो काफी छोटा था चार पांच मिनट के वीडियो था और मौलाणासब ने एक एक्स्पेरियंस अपना शेयर किया कि वो जब इंडिया रहा था मदब ट्रेंज से तो उसके बड़े में एक छोटा से एक्स्पेरि सब देश कर नहीं हुआ है कुछ फैनली चांट बगई आख माध्या में एसा जादा है इस तरह का वह्त फैम्ली मिलेंगे जो दैसे मूलतान के नाम ब हम ट कुछ कुछ फैमिली से जो फीलंग करते थे कुछ किशे जो पैंömलली से पाकिसन से बजाई कर तह किसे का अपने लोग मिल जाए कहीं पर भी बतलब अपने तरीके से पहले वह बात कर रहे तांजान कैसे इंग्लीश में बात कर रहे जब मिल गये अपना तो बोलने लगे कि अपने बात कि आपने लोकल लैंग्वेज ने बात कि तो अच्छा लगता है और बाते चालू हुआ उनका खतम हुआ बहुत देट तक हुआ ही सारे चीज अर मतब इस ते और भी पता चलता है कि जो दोनों देशों का जो कल्चर इतना सिमिलर है कास्कार के पंजब में जो चीज़ है बहुत स्यमिलर कल्चर है लैंग्वेज बहुत सेम जैसा है जो मतब खाना पीना हो कपड़े सब्सक्राइब गहांनी लगता है तो बहुत हो सप्जितर है कोई पकिस्तान अगर इंडिया से बलौग शतरी और वी दो आपके कर दो से उनके भी वीडियोस को रेक्ष्स ज़रूर करेंगें तो चलि हमिलते निक्स वीडियो में एक वीडियो कैसा लगा आपको शेलाख आपको बूतो लाक किजीए और चैनल को सब्सक्राइब किजिये तो चलि aquareं नेक्स यंod